हेलो दोस्तों, hindi ki bindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को uphesc assistantprofessor के यूनिट सात हिंदी आलोचना के पारिभाषिक शब्द जो है कराने वाली हूँ। तो मैंने आप सभी को काफ़ी सारी परिभाषाएँ जो है इस पर करवा दिया था और आज भी मैं आप सभी को आगे की परिभाषाएँ जो है बताने वाली हूँ। तो आज हमारा सबसे पहला टॉपिक है अनुभूति। तो अनुभूति क्या होती है, इसका हम एक सिंपल सा अगर मीनिंग निकालें, अनुभूति यानी कि किसी चीज़ को जो फीलिंग, किसी भी चीज़ को आप फील करते हैं, क्योंकि आजकल इंग्लिश लोग जल्दी समझ लेते हैं, तो मैं आप सभी को इसलिए इसी में बता रही हूँ कि आ, फीलिंग किसी भी चीज़ की, उसको हम अनुभूति कहते हैं। तो अनुभूति शब्द हिंदी का अपना शब्द है। अनुभूति मन की वह प्रक्रिया है जो बाह्य वस्तु के सुख दुखात्मक प्रभाव की संवेदना जगाती है। यानी कि जैसा मैंने आपको बताया कि अनुभूति का अर्थ है फीलिंग। किसी भी चीज़ को देख के आप जब बाहरी चीज़ें कुछ भी देखते हैं तो आपके मन में सुख या दुख का जो भाव जागृत होता है उसको हम अनुभूति कहते हैं। छायावाद काल में यह शब्द नए अर्थ में प्रयुक्त होकर समीक्षात्मक प्रतिमान के रूप में जो है स्थापित हुआ। छायावाद के समय 1915 ईस्वी में शुक्ल जी ने एक निबंध लिखा था, भाव या मनोविकार। यहाँ ये करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ भाव या मनोविकार है। इसमें उन्होंने अनुभूति को सहजात कहा है। तो देखिए, इस शब्द का प्रयोग कब किया गया? छायावाद के काल में समीक्षा प्रतिमान के रूप में, समीक्षा के रूप में इसका प्रस्तुत हुआ। और शुक्ल जी ने चिंतामणि के भाग एक में अपने निबंध भाव या मनोविकार में उन्होंने अनुभूति के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? सहजात। तो यहाँ आपके लिए ये प्रश्न आ सकता है, अनुभूति को सहजात किसने कहा है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। और किसमें कहा है? अपने निबंध भाव या मनोविकार में। अनुभूति यानी कि फीलिंग किसी एहसास को कहते हैं। यह शारीरिक रूप से स्पर्श, दृष्टि, सुनने या गंध सूंघने किसी भी प्रकार से हो सकती है। यानी कि कोई भी चीज़ आपने छुई, उसको देख के, उसको छूने से आपने क्या फील किया, किस चीज़ को देखने से, सुनकर या फिर किसी चीज़ की सूंघ कर, जैसे कि आपके सामने कोई डिलीशियस सी वस्तु आ जाए, कोई भी स्वादिष्ट व्यंजन आ जाए, तो उसकी खुशबू से आपके मन में जो एक लालसा उत्पन्न हो जाती है उसको खाने की, या कोई भी चीज़, किसी के बारे में बुरी कोई जानकारी मिल जाए तो आप किस प्रकार से दुख का भाव आपके मन में उत्पन्न हो जाता है। विचारों से पैदा होने वाली भावना, कोई भी विचार से जो आपके मन में भावना उत्पन्न हो जाती है तो वो अनुभूति कहलाती है। संस्कृत में अनुभूति अनुभव का समानार्थी शब्द है। तो छायावाद काल के आरंभ में 1915 में शुक्ल जी ने नागरी प्रचारणी पत्रिका, तो ये उनकी जो पुस्तक थी नागरी प्रचारणी पत्रिका में ये चीज़ छपी थी। अनुभूति मूलतः सुखात्मक या दुखात्मक होती है, तो अनुभूति दोनों ही प्रकार की आपको मिल जाएगी। आचार्य शुक्ल रति, उत्साह आदि को मन की सुखात्मक अनुभूति और क्रोध, भय, शोक आदि विकारों को मन की दुखात्मक अनुभूति को स्वीकार करते हैं। तो ये कोई समझाने वाली नहीं है। अनुभूति का मतलब यही हो गया कि सुखात्मक या दुखात्मक, जैसे कि रति, उत्साह आदि को देख के जो मन में सुख होता है, वहीं पे क्रोध, भय, शोक आ जाए तो दुख का अनुभव होता है। जहाँ तक कविता का संबंध है, ये तो एक जनरल चीज़ हो गई। अब कविता के संबंध में इस, किस प्रकार की अनुभूतियाँ हैं, तो देखिए कविता के संबंध में भाव अनुभूति, रसानुभूति, लौकिक अनुभूति, अलौकिक अनुभूति, प्रत्यक्ष अनुभूति, समानुभूति, समानु अनुभूति, रहस्य अनुभूति, काव्य अनुभूति। तो कविता के संबंध में इतने प्रकार के जो है आपको अलग-अलग प्रकार के अनुभूतियाँ देखने को मिलती है। क्रोचे तो अनुभूति को शरीर के योगक्षेम से संबंधित भीतरी प्रक्रिया जो है मानते हैं, इसलिए इसको उन्होंने सुखात्मक, दुखात्मक, उपयोगी, अनुपयोगी, लाभकारी, हानिकारक दो पशुओं को आवश्यक माना जाता है। तो यहाँ पे आपका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही प्रकार के अनुभूति, किसी भी चीज़ को अच्छी या बुरी अनुभूति होगी कोई भी चीज़। अब एक उदाहरण, आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो या तो आपको अच्छा लगेगा या आपको कुछ चीज़ें इसमें बुरी लगेगी, तो दोनों ही अनुभव आपको मेरे वीडियो से मिलते हैं। या किसी और की कोई चीज़ आपने देखी तो कभी-कभी हम ग्रहण करते हैं, अब इसमें आपको सारी बातें ही अच्छी नहीं लगेगी, कुछ आपको अच्छी लगेगी, कुछ आपको बुरी भी लगेगी कि नहीं ये इस प्रकार से होनी चाहिए। तो ये जो भाव उत्पन्न होते हैं यही हमारी अनुभूति हो जाती है। जयशंकर प्रसाद ने के अपने लेख काव्य कला में अनुभूति का अर्थ जो है उन्होंने आत्म अनुभूति से माना है, जो चिन्मयी धारा से जुड़कर किंचित रहस्यमयी हो जाती है। नंद दुलारे वाजपेयी आत्मानुभूति को साहित्य का प्रयोजन जो है वो मानते हैं।
इधर अनुभूति को प्रयोगवादियों ने व्यक्तिगत कहकर अपनी व्यक्तिगतता का ही परिचय दिया है, क्योंकि व्यक्तिगत विशेषण लगाने से अनुभूति का जो अर्थ है वो विकृत हो जाता है। तो ये जानकारी अनुभूति के विषय में है, किसने प्रयोग किया था और अलग-अलग कवियों ने अनुभूति को क्या कहा है। जयशंकर प्रसाद ने अनुभूति को ही आत्मानुभूति माना है। चलिए अगली परिभाषा देते हैं, देखते हैं अप्रस्तुत योजना का सौंदर्य। अब ये चीज़ क्या है, तो कवि विभिन्न दृश्यों, रूपों तथा तथ्यों को मर्म स्पर्शी और हृदयग्राही बनाने के लिए अप्रस्तुतों का सहारा लेता है। यानी कि कवि जब अपनी काव्य रचनाएं करता है तो कई प्रकार की चीज़ें उसको अपने काव्य को सुंदर बनाने के लिए वो कुछ ऐसी ही दृश्यों का आ, कायम कर देता है। एक प्रकार से दृश्य हमारे सामने उभर कर आ जाते हैं। रूपों तथा तथ्यों को मर्म स्पर्शी और हृदयग्राही बनाने के लिए कुछ अप्रस्तुत चीज़ों का हमारे सामने समक्ष नहीं होती <coughs> लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें बना ली जाती है। अब अगर देखिए तो जैसे कि अगर बात करें हम आ, निराला जी की ही कविता ले ले जूही की कली, तो वहाँ पे जब हम काव्य को पढ़ते हैं तो आपके मन में ही एक मतलब दो प्रेमी प्रेमिका का एक चित्र आपके सामने प्रस्तुत हो जाएगा, या अंधेरे में कविता पढ़ ले तो आपके सामने एक पिक्चर, एक दृश्य बन जाती है। तो यही हमारे सामने, तो कवि क्या करते हैं, एक दृश्य को जो सहारा लिया जाता है किसी भी चीज़ों में, उसको हम अप्रस्तुत कहते हैं। अप्रस्तुत योजना में यह आवश्यक है कि उपमेय के लिए जिस उपमान की, प्रकृति के लिए जिस अप्रकृति की और प्रस्तुत के लिए जिस अप्रस्तुत की योजना की जाए उसमें सादृश्य अवश्य होना चाहिए। यानी कि जिस चीज़ का भी प्रयोग किया जा रहा है उसमें एक सदृश्यता की हमारे समक्ष ही वो चीज़, वो घटना जो है हमारे सामने ही घटित हो रही हो, ऐसा अनुभव हमें होना चाहिए। सादृश्य के साथ साथ यह भी आवश्यक है कि उसमें जिस वस्तु, व्यापार एवं गुण को, गुण के सहज को जो वस्तु, व्यापार और गुण लाया जाए वह उसमें भाव के अनुकूल हो, यानी कि उसमें भाव का भी समावेश हो। इन अप्रस्तुतों के सहयोग से कवि भाव सौंदर्य को, अनुभूति को सहज एवं सुलभ बनाता है। कवि कभी रूप सामन साम्य, कभी धर्म साम्य और कभी प्रभाव साम्य के आधार पर दृश्य बिंब उभरकर सौंदर्य व्यंजित करता है।
तो ये जो है अप्रस्तुत योजना का सौंदर्य है, यानी कि किसी भी काव्य को सुंदर बनाने के लिए जिन जिन तत्वों का सहारा लिया जाता है उसको ही हम अप्रस्तुत योजना का सौंदर्य कहते हैं। यही आपकी मुख्य परिभाषा हो गई। काव्य में जो है सुंदरता प्रदान के करने के लिए यहाँ देख सकते हैं अप्रस्तुतों के सहयोग से, तो काव्य जो है उसमें हमारा भाव भी उत्पन्न हो, वो सहज सुलभ लगे, तो जिन चीज़ों का सहारा लिया जाता है उसको हम अप्रस्तुत कहते हैं। यही मुख्य परिभाषा है, इससे ज़्यादा आपको पढ़ना ज़रूरी नहीं है। बाकी कुछ और चीज़ें मिल जाए तो देख लीजिएगा। अगला है संकेत ग्रह। तो अभिधावृत्ति या शब्द शक्ति से जिस अर्थ का बोध होता है उसे संकेत ग्रह कहते हैं। यानी कि यहाँ संकेत, कोई भी चीज़ हम कह सकते हैं संकेत के माध्यम से बताई जाती है कि इशारा, कि यहाँ देख सकते हैं किसी भी शब्द से उसके अर्थ का बोध कराने वाले साधन को संकेत कहते हैं। यानी कि किसी भी चीज़ के लिए जब किसी चीज़ का हमें इशारा दिया जाता है कि ये चीज़ है, तो उसी को हम इस संकेत ग्रह कहते हैं। लोक व्यवहार में बिना संकेत ग्रह के शब्द के अर्थ की प्रतीति नहीं होती, इसलिए संकेत की सहायता से ही शब्द अर्थ विशेष का प्रतिपादन करता है। अतः इस सिद्धांत के आधार पर जिस शब्द का जहां बिना व्यवधान के संकेत का ग्रहण होता है वह शब्द उस अर्थ का वाचक होता है। तो यानी कि काव्य में जो है कुछ संकेतों के माध्यम से जब कोई बात बताई जाए तो उसको हम संकेत ग्रह कहते हैं। तो किसी शब्द से उसके अर्थ का बोध जो साधन कराता है उसको संकेत कहते हैं। संकेत से यह निश्चित होता है कि किसी शब्द से किस अर्थ का बोध होगा। यानी कि अगर हम ठंडा कह रहे हैं तो ठंडा का जो भाव है कि हम किस तरफ इशारा कर रहे हैं, तो जो उसका अर्थ निकलता है वो हमारा संकेत ग्रह, एक चीज का इशारा करना। इन संकेत ग्रहों का संबंध लोक व्यवहार से होता है, अतः ये संकेत व्यवहार के रू-, रूपांतर मात्र है। शब्द की शक्ति का बोध कराने वाला ग्राहक कहलाता है। अतः कहा जा सकता है कि संकेत ग्रह वो साधन है जो शब्द की शक्ति और उसके अर्थ का बोध करा सके। तो यहाँ इसकी आप परिभाषा देख सकते हैं कि संकेत ग्रह क्या है, जो शब्द की शक्ति और उसके अर्थ का बोध कराए। ये संकेत ग्रह लोगों के व्यवहार से संबंधित होते हैं।
लोक व्यवहार और लोगों की इच्छा से संकेत ग्रह जो है निर्धारित होते हैं। शब्दों के अर्थ में परिवर्तन होता रहता है। ये परिवर्तन संकेतों पर निर्भर करते हैं। जन व्यवहार में परिवर्तन से शब्द की सांकेतिकता भी बदलती रहती है। यानी कि अगर किसी चीज़ का कुछ और अर्थ दिया जाए, एक अर्थ दिया जाता है, लेकिन धीरे धीरे जब ये चार लोगों के बीच चले जाते हैं तो अर्थ जो है बदलता चला जाता है और इस प्रकार अनेक उनके अर्थबोध में परिवर्तन आता है। इस प्रकार शब्द के अर्थ का संबंध ज्ञान से होता है, जिनका परिचालन संकेतों के माध्यम से होता है। उदाहरण, बच्चा जो है अपना प्रारंभिक शब्द ज्ञान व्यवहारों के अनुकरण से सीखता है। जो उसके समक्ष व्यवहार होते हैं उसे वो बच्चा धीरे धीरे सीखता है। सुने हुए वाक्यों की सहायता से वह संकेतों का जो है निर्णय करता है। पर यदि संकेत ग्रहण के लिए केवल व्यवहारों के अनुकरण पर निर्भर रहा जाए तो शब्द ग्रहण एवं अर्थ ज्ञान में बहुत समय लग जाएगा। व्यवहार का क्षेत्र जो है अत्यंत व्यापक होता है। कम समय में अधिक सीखने के लिए कुछ अन्य साधन भी प्रयोग किए जाते हैं। यानी कि जब हम बच्चे को कुछ सिखाते हैं तो क्या होता है कि कुछ बच्चा जो है जैसा हम बोलते हैं वैसा वो धीरे धीरे सीखता है, अनुकरण करता है। कुछ चीज़ें वो व्यवहारों से सीखता है, लेकिन अगर हम व्यवहारों से ही कुछ संकेतों के माध्यम से उसको सिखाएं, सुने हुए जो वो वाक्य होते हैं उन्हीं पर वो अनुकरण करके सीखेगा तो शायद बहुत अधिक समय लग जाएगा। इसके लिए कुछ और चीज़ों का प्रयोग में किया जाता है। तो कुल मिलाकर जो संकेत ग्रहों की बात की जाती है तो ये सात प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है व्यवहार, दूसरा है शब्दकोश, तीसरा है व्याकरण, चौथा है उपमान, पांचवा है विवृत्ति, छठा है आप्तोपदेश और सातवां है वाक्य सन्निधि। तो ये सात प्रकार के संकेत ग्रह हैं। इन संकेत ग्रहों की सहायता से शब्द तथा अर्थ का ज्ञान कम समय में हो जाता है। प्रत्येक अर्थ में संकेत की स्थिति जो है स्वयं सिद्ध होती है। ये संकेत जो है दो प्रकार के होते हैं, यानी कि जो व्यक्ति को संकेत अगर दिया जाए तो ये दो प्रकार के संकेत होते हैं। एक प्रत्यक्ष संकेत जो हम सामने सामने किसी को भी दे सकते हैं, दूसरा है परोक्ष, यानी कि उसके समक्ष प्रस्तुत ना हो के पीछे में। तो यहाँ एक उदाहरण भी दिया गया है, प्रत्यक्ष रूप से संकेत की स्थिति उस दिशा में दशा में होती है जब अर्थ से शब्द का संबंध लोक प्रसिद्ध हो जाता है। तो यहाँ पे उदाहरण देख सकते हैं कि जंगल में एक शेर है। इस वाक्य में शेर शब्द जो है एक विशेष जानवर के लिए आया है।
तो इसका अर्थ जो है प्रत्यक्ष संकेत, यानी कि डायरेक्ट जो है शेर की बात की जा रही है। लेकिन यहाँ दूसरा वाक्य है कि वह हमारे समाज का शेर है। तो इस वाक्य में जो शेर शब्द है वो वीर पुरुष के लिए जो है प्रयुक्त हुआ है, तो ये एक परोक्ष संकेत है, यानी उसको बोला तो शेर गया है। अब यहाँ प्रत्यक्ष क्या हो गया, किसी शेर की बात की है जो असली शेर है, प्रत्यक्ष हो गया, उसकी तरफ हमने इशारा किया है कि यहाँ पे शेर है, जंगल में शेर है। और दूसरा जो है परोक्ष संकेत, यानी कि हमारे समाज का शेर है या वह बहुत वीर बालक है या उसके अंदर भीम के समान ताकत है। तो वो भीम वास्तव में नहीं है, लेकिन हमने क्या उसको किया है, भीम के समान, यानी कि वो साहसी है। तो एक परोक्ष हमने संकेत दिया है, उसकी तरफ एक इशारा किया है कि वो इस प्रकार का है। तो ये हो गया हमारा। चलिए अगला पढ़ते हैं बिंब ग्रहण। तो बिंब ग्रहण क्या है? तो बिंब ग्रहण भाषा में सामान्य श्रोता या पाठक का कर्म है। तो भाषा में जो है बिंबों के द्वारा जो है एक प्रस्तुत किया जाता है, भाषा में जो है बिंब प्रस्तुत किया जाता है, कुछ इमेज जो है प्रस्तुत किया जाता है, उसी को हम बिंब ग्रहण कहते हैं। तो यहाँ बिंब शब्द का अर्थ है किसी भी चीज़ को मूर्त रूप प्रदान करना। कोई भी चीज़ हमारे सामने नहीं है, लेकिन हम एक इशारे से बात करते हैं कि बिंब, एक इमेज जो है हम बना लेते हैं। मान लीजिए अभी जैसे शेर की बात की, तो हमने बोला कि शेर, तो शेर बोलते ही हमारे सामने एक इमेज, उसकी पिक्चर जो है हमारे सामने प्रस्तुत हो गई। तो इसी को हमारे सामने वास्तविक में वो शेर मौजूद नहीं है, लेकिन हमने एक इमेज बना ली। या फिर हमने कह दिया अभी कि बर्फ़ गिर रही है, हमारे सामने बर्फ़ नहीं गिर रहा, इतनी ठंड लग रही है मानो बर्फ़ गिर रही हो, तो हमारे सामने बहुत ज़्यादा ठंड है, लेकिन वास्तविकता में वहाँ पे बर्फ़ नहीं गिर रही है, लेकिन फिर भी हमने एक, एक इमेज बना ली, एक मूर्त रूप उसको दे दिया। काव्य में बिंब को वह शब्द छात्र माना जाता है जो कल्पना के इंद्रिय अनुभवों के आधार पर निर्मित होता है। तो बिंब जो है इमेज शब्द का हिंदी पर्याय है। तो ऐसी रूप योजना जो मन के समक्ष वर्ण वस्तु को प्रत्यक्ष कर दे बिंब कहलाती है। यानी कि जैसे मैंने आप सभी को बताया कि हमारे सामने प्रस्तुत हो गया, हमने बोल दिया कि भाई बिंब है, एक इमेज आ गई हमारे सामने कि बर्फ़ गिर रही है, तो बर्फ़ तो नहीं है हमारे सामने गिर रही, लेकिन जैसे ही मैंने नाम बोला आपके सामने बर्फ़ की जो दृश्य है वो सामने प्रस्तुत हो गई, तो इसी को हम बिंब कहते हैं। तो वस्तुतः जहाँ भी कवि का उद्देश्य विषय का आलंबन रूप में ग्रहण करना होता है वहाँ बिंब ग्रहण जो है अनिवार्य होता है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार काव्य का काम है कल्पना में बिंब या मूर्त रूप उपस्थित करना, बुद्धि के सामने कोई विचार लाना नहीं। यानी कि जब भी हम कोई कविता पढ़ते हैं तो हमारे सामने जो उसका रूप है वो आ जाता है, तो उसी को बिंब कहा गया है। अब इसमें बिंब विधान भी एक चीज़ आप पढ़ते हैं, तो बिंब विधान क्या है? तो हिंदी साहित्य में कविता की ये एक प्रकार की शैली है। स्वतंत्रताोत्तर हिंदी कविता में जैसे विषय बदले, वस्तु बदली और कवि के जीवन दृष्टि बदली, वैसे ही शिल्प के क्षेत्र में रूप के अनेक प्रकार के विधानों का आयाम प्रस्तुत हुआ। अब बात करते हैं बिंब ग्रहण। तो बिंब ग्रहण वही होता है जहाँ कवि सूक्ष्म निरीक्षण द्वारा वस्तुओं के अंग, प्रत्यंग, वर्ण, आकृति तथा उसके आसपास की परिस्थिति का संश्लिष्ट विवरण दे देता है। उसको स्वीकार करना, यानी कि किसी भी चीज़ का जब हम वर्णन करते हैं किस प्रकार के, जैसे कि कमल, तो कमल जैसे ही बोला तो कमल की जितनी भी प्रकृति है उसका रूप स्वरूप है हमारे सामने प्रस्तुत हो जाता है। किसी वस्तु या व्यक्ति के समग्र एवं संश्लिष्ट स्वरूप की मानसिक प्रतीति करना बिंब ग्रहण कहलाता है। रस मीमांसा में आचार्य शुक्ल जी कहते हैं, किसी वर्णन में आई हुई वस्तु का मन में ग्रहण दो प्रकार के होता है, एक होता है बिंब ग्रहण और दूसरा होता है अर्थ ग्रहण। तो किसी ने कहा कमल, अब इस कमल पद का ग्रहण कोई किसी भी प्रकार से कर सकता है। तो किसी ने क्या ग्रहण किया? ललाई लिए हुए सफ़ेद पंखुड़ियों और झुके हुए नाल आदि के सहित एक फूल की मूर्ति मन में थोड़ी देर के लिए आ जाए या कुछ देर बनी रहे। तो एक ने क्या किया, जैसे ही गुल कमल बोला गया तो उसके सामने कमल का फूल, उसकी पंखुड़ियाँ जो है झुकी हुई दिख गई, उसका मूर्त रूप जो उसके सामने प्रस्तुत हो गया। और इस प्रकार से भी कोई चित्र उपस्थित ना हो, यानी कि एक के मन में तो उसका चित्र उभर गया, एक के मन में कोई भाव उत्पन्न ही ना हुआ हो, केवल पद का अर्थ समझकर ही काम चला लिया। काव्य के दृश्य चित्रण में पहले प्रकार का संकेत ग्रहण अपेक्षित होता है और व्यवहार तथा शास्त्र चर्चा में दूसरे प्रकार का। आचार्य शुक्ल जी की मान्यता है कि शास्त्रीय विषयों में तो अर्थ ग्रहण से काम चल जाता है, किंतु काव्य में तो बिंब ग्रहण नितांत अपेक्षित है। तो शास्त्र में तो आप एक नाम ले लेंगे, उससे भी केवल उसका अर्थ ज्ञात हो कि कमल का अर्थ क्या है तो उससे काम चल जाएगा, लेकिन काव्य में बिंब ग्रहण जो है आवश्यक है। बिंब ग्रहण वही होता है जहाँ कवि अपने सूक्ष्म निरीक्षण द्वारा, तो यानी कि बिंब ग्रहण कवि ने किसी भी चीज़ का विवरण दिया तो उसकी एक एक छवि जो है उसका अंग प्रत्यंग जो है हमारे सामने प्रस्तुत हो जाए, बिना अनुराग के ऐसे सूक्ष्म ब्यौरों पर न दृष्टि जा सकती है, न रम ही सकती है। अतः जहाँ एक पूर्ण संश्लिष्ट चित्रण मिले वहाँ समझना चाहिए कि, कि कवि ने बाह्य प्रकृति को आलंबन के रूप में ग्रहण किया है। तो ग्रहण करना, किसी भी चीज़ को स्वीकार करना, उसके हर चीज़ को सूक्ष्म प्रतिरूप से उसके एक एक जिसकी जिस प्रकार से उसकी आकृति है उस प्रकार से विवरण देना हमारे समक्ष प्रस्तुत हो जाए तो यही आपका बिंब ग्रहण होता है। तो चलिए आज की परिभाषा यहीं तक, दूसरे वीडियो में आप सभी को आगे की परिभाषाएं मिल जाएगी। तो आप सभी को ये कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।